हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब अच्छे होंगे। तो नया दिन है, बहुत ही अच्छा दिन है Wellington में, बहुत ही अच्छी धूप निकली हुई है। और आज मैं आपको एक ऐसी जगह लेके जाऊंगा जिसका एक्चुअली मुझे भी नहीं पता था, लेकिन कुछ लोगों से मुझे इसके बारे में पता चला। और जैसे ही मुझे पता चला एज अ cricket फ़ैन, बस मुझसे तो रहा नहीं गया। तो मैंने सोचा कि डेफिनेटली जो है वो उस जगह को तो मैं मिस नहीं कर सकता। और ये जो जगह है मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो हमारे देश के दो बहुत ही दिग्गज क्रिकेटर रहे हैं अपने ज़माने के, जिसमें से एक हैं Kapil dev जी, जिन्होंने हमारी टीम, हमारे जो है देश का इतना ज़्यादा जो है प्रतिनिधित्व किया है cricket में। हमारी टीम को पहली बार जो है वनडे का जो है चैम्पियन बनाया था, वनडे वर्ल्ड कप का। और दूसरे हैं sunil gavaskar जी, जिन्होंने कि इंडियन cricket के लिए बहुत कुछ किया है, दुनिया के पहले बल्लेबाज बने थे टेस्ट cricket में 10,000 रन करने वाले, जिन्होंने कि अपने आप में बहुत कीर्तिमान स्थापित किए। प्लस जो इंडियन cricket है उसकी सूरत हाल जो है वो बदल के रख दी। और इन दो क्रिकेटरों का इसमें जो है वो बहुत योगदान है। अब आप सोचिए, न्यूजीलैंड जो कि एक दूसरी कंट्री है, थर्ड कंट्री, उन दो लोगों के जो कंट्रीब्यूशन को न्यूजीलैंड में इतना सराहा गया है कि इन दो क्रिकेटरों के नाम पे जो है अलग से दो रोड बनाई गई हैं। आप सोचिए, एक का नाम है कपिल ग्रोव और जो दूसरी रोड है उसका नाम है Gavaskar, I think it's Crescent, Kapil Grove and Gavaskar Crescent. तो मुझे एक्चुअली पूरा रोड का नाम तो नहीं पता, बट स्टिल मतलब जितना मुझे समझ में आया वो ये था। और जब मैंने ये सुना तो मुझसे रहा नहीं गया। एज अ cricket फ़ैन मतलब मुझे तो इतनी खुशी हो रही है सुन के कि मतलब मैं बस आज मैंने प्लान बना लिया कि फाइनली आज मैं जाऊंगा उसको देखने के लिए। तो गाड़ी अपनी रेडी है, गाड़ी पीछे खड़ी हुई है, गाड़ी लेते हैं, चलते हैं, देखते हैं। इतना proud as a Indian, I am very proud to see like कि ऐसा भी कुछ है। और बहुत ही अच्छा है कि मतलब हमारे देश के दो दिग्गज क्रिकेटर जिन्होंने इंडियन cricket को और वर्ल्ड cricket को भी जो है वो बड़े आयाम दिए, आज उनके नाम पे जो है वो रोड बनाई हुई है न्यूजीलैंड में, जो कि बहुत ही प्राउड जो है वो बात है एज अ इंडियन। तो चलते हैं एज अ cricket फ़ैन देख के आते हैं, आप सबको भी दिखाते हैं, आप सबको भी पता होना चाहिए कि न्यूजीलैंड में एक्चुअली जो ये चीज़ें हैं कहाँ हैं, क्या कैसी एग्जिस्ट करती हैं, क्या कैसी दिखती हैं, कहाँ एग्जिस्ट करती हैं। चलते हैं जर्नी पे, दिखाऊंगा आपको। तो बट लेकिन हाँ, उससे पहले मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका जो प्यार है वो मुझे चाहिए मेरी वीडियोज़ और नई नई वीडियोज़ cricket से रिलेटेड और उसकी ब्लॉगिंग से रिलेटेड आपके लिए लाने के लिए। Thank you so much. हाँ जी दोस्तों, तो ये अब हम जो है अराउंड 20 मिनट्स की ड्राइव करके और हम पहुंच गए हैं Kapil dev. सबसे पहले हम दिखाएंगे आपको Kapil dev ग्रोव। तो ये जो है एरिया, ये पड़ता है खंडाला में और Wellington सिटी में, ये पहाड़ी एरिया है। और आपको दिखाता हूँ मैं इसका बैक साइड दिखाता हूँ मैं आपको पहले। ये देखिए, हाँ जी, ये है कपिल ग्रोव। ये हमारे बहुत ही जो है देश की शान क्रिकेटर kapil dev के नाम पे रोड बनाया गया है, कपिल ग्रोव। ये देखिए, और ये पूरा ये यहाँ तक है, नीचे तक, आप इसमें नीचे तक जा सकते हैं। और घर बने हुए हैं उनके नाम के लिए डेडिकेटेड है उनको। और देखिए कितना अच्छा व्यू है यहाँ से, पूरा पहाड़ी एरिया है, इसको खंडाला बोलते हैं। और इसमें आप सोचिए, ये तो एक कपिल ग्रोव है, इसके अलावा आपको और भी जो है यहाँ पे बहुत सारे इंडियन नेम दिखेंगे। जैसे तो कपिल ग्रोव ही हो गया, इसके अलावा यहाँ पे आपको Satara Grove, Delhi Crescent, Agra Crescent और ये सारी रोडें मिलेंगी। तो ये तो मैंने अभी आपको kapil dev ग्रोव दिखाया। अभी मैं आपको चल के यहाँ पे गावस्कर प्लेस भी है, गावस्कर PI है, वो भी दिखाता हूँ आपको। और बहुत ही सुंदर जगह है, बहुत ही सुंदर है यहाँ पे, नज़ारे बहुत अच्छे हैं यहाँ पे। तो और आज दिन बहुत अच्छा है एक्चुअली। और ये देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा तो रामफल टेरेस भी है एक, पीछे देखेंगे तो बोर्ड पे रामफल टेरेस लिखा हुआ है। तो अलग अलग जो है वो इंडियन नाम के हिसाब से यहाँ पे रोड वगैरह बना रखी हैं, जो कि बहुत बढ़िया है। हमारे लेजेंड्स, हमारे क्रिकेटर्स, इनको सबको जो है न्यूजीलैंड ने सम्मान दे रखा है, ऑनर दे रखा है। और बहुत ही देख के बहुत ही गर्व होता है, बहुत ही खुशी होती है, प्राउड फील होता है कि नहीं देखिए हमारे जो ये क्रिकेटर्स हैं जिन्होंने देश के लिए इतना किया, तो हमारे देश वाले तो इनको मानती हैं। उसके अलावा जो और भी कंट्रीज़ के लोग हैं वो भी देखिए कितना प्यार और सम्मान देते हैं। तो अब मैं पहुंच गया हूँ गावस्कर PI पे। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ गावस्कर PI। ये देखिए, तो ये है गावस्कर PI, Shri Sunil Gavaskar जी के नाम पे जो है वो ये रोड बनाया हुआ है। और एज अ इंडियन फ़ैन मुझे तो देखिए बहुत खुशी हो रही है इसको देख के। ये देखिए गावस्कर प्लेस। तो PI यहाँ पे प्लेस को बोलते हैं जिसमें कि जो रोड होती है उसका आगे कोई एग्जिट नहीं होता। तो ये देखिए यहाँ पे रोड है और यहाँ पे आगे घर बने हुए हैं और उनके नाम पे ये गलियाँ दे रखी हैं। तो देखिए आप कितना सही है, गावस्कर PI ये है। और थोड़ा सा आगे चलते ही यहाँ पे जो है वो kapil dev ग्रोव है। ये देखिए रामफल टेरेस, थोड़ा सूरज की वजह से दिख नहीं रहा है। रामफल, I don't know कौन रामफल है, होगा कोई रामफल, उसके नाम पे डाला हुआ है टेरेस। तो ये देखिए सामने गली है और वो देखिए वो गावस्कर क्रेसेंट का बोर्ड लगा हुआ है। मतलब बहुत खुशी होती है देख के कि देखिए हमारे जो देश के जो क्रिकेटर हैं जिन्होंने हमारे देश के cricket को बेसिकली इतनी ऊंचाइयों तक पहुंचाया, इतनी बुलंदियों तक पहुंचाया, और दूसरे देश के लोग भी जो है उनको इतना सम्मान देते हैं। तो kapil dev ग्रोव में थोड़ा सा नीचे जाके आते हैं, देखते हैं यहाँ पे।
थोड़ा पहाड़ी एरिया है तो थोड़ा चलने में दिक्कत हो रही है, बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे है। एक राउंड मार के आते हैं Kapil dev को रोड में। ये देखिए, और क्या कोइंसिडेंस है, मेरा नाम भी कपिल ही है, तो कह सकते हैं मेरे नाम पे रोड बनी है, पर नहीं, ऐसा नहीं है, ये Kapil dev के नाम पे रोड है। ये देखिए, ये पूरा नीचे तक जाना होता है इसमें। अराउंड 30 घर है यहाँ पे, 29-30 घर है। दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए सामने पहाड़ है, नीचे ये पूरा जा रहा है और ऐसे ही वहाँ पे घर बने हैं और वहाँ पे ये ख़त्म हो जाता है। वो जो आखिरी घर है लास्ट में दिख रहा होगा आपको, और वहाँ पे ये ख़त्म हो जाता है। चलते हैं ऊपर। बहुत ही अच्छा लगता है देख के, प्राउड लगता है कि यहाँ नहीं, मतलब हमारे देश के अलावा विदेशों में भी जो है हमारे जो क्रिकेटर्स हैं उनका नाम सम्मान दिया हुआ है। देखिए कितनी शानदार है ये। तो ये है, इसको बोलते हैं कपिल ग्रोव। बहुत ही बढ़िया छोटी सी प्यारी रोड है और ड्राइव थोड़ा सा है, शहर से आपको थोड़ा ऊपर आना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से मुझे यहाँ पे मैं देख सकता हूँ काफ़ी बस स्टैंड वगैरह है, तो अगर आपको आना है तो आप बस ले सकते हैं और बस आपको छोड़ देगी। थोड़ा बहुत पैदल चलना पड़ेगा तो आप थोड़ा बहुत पैदल चल सकते हैं। हाँ जी दोस्तों, तो अभी हमने Kapil dev क्रिसेंट और गावस्कर PI से तो हम होके आ गए हैं। अभी दोपहर का टाइम हुआ है और क्योंकि हम न्यूजीलैंड में हैं तो देखिए यहाँ का बहुत ही फेमस जो है फूड है फिश एंड चिप्स, तो definitely fish and chips try करेंगे। तो सिटी में एक शॉप है, किसी ने रिकमेंड की थी, तो इस शॉप पे चलते हैं, देखते हैं फिश एंड चिप्स और खाते हैं। हाँ जी दोस्तों, तो fish and chips plus burger meal हमने कर दिया ऑर्डर। जब तक बनती है तो करते हैं वेट, देखते हैं कैसा रहता है स्वाद। यहाँ की बहुत ही बड़ी स्पेशलिटी है, बहुत सारे लोगों ने रिकमेंड किया है कि अगर आप न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया या इंग्लैंड वगैरह में जाएँ तो यहाँ की फ़िश एंड चिप्स ज़रूर ट्राई करें। तो चिप्स बेसिकली फ्रेंच फ्राइज़ को यहाँ पे चिप्स बोलते हैं, मतलब ऐसा चिप्स नहीं कि वो जो नॉर्मल वेफर वाली चिप्स आती है वो नहीं, जो नॉर्मल आलू के जो फ्रेंच फ्राइजेज होते हैं तो उसको यहाँ पे चिप्स बोलते हैं। तो कॉम्बो मिलता है, आप फ़िश लीजिए, उसके साथ चिप्स लीजिए, प्लस एक सॉफ्ट ड्रिंक देते हैं आपको, प्लस इस तरीके से हर चीज़ के कॉम्बो मिलते हैं, तो वो लीजिए। तो दो चीज़ें ऑर्डर करी है, फ़िश प्लस एक चिकन कॉम्बो। देखते हैं कैसा रहता है, खाते हैं उसको, पहली बार ट्राई करते हैं यहाँ का फूड और दिखाते हैं आपको। हाँ जी दोस्तों, तो ये तैयार है भैया, ये हमारा बर्गर और ये है फिश एंड चिप्स, खाते हैं।
हाँ जी दोस्तों, तो फिश एंड चिप्स तो हमने खा लिया, बर्गर भी खा लिया, बहुत बहुत भूख लगी थी और बहुत टेस्टी था। रिकमेंड करूँगा, आए तो लोकल फूड ज़रूर खाएं, बहुत ही बढ़िया था, बहुत ही amazing, मज़ा आ गया खा के। तो ये थी आज की वीडियो, इस वीडियो को करते हैं ख़त्म। अगर प्लीज़ दोबारा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पे आए हैं तो लाइक सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, और इसी तरीके से cricket से जुड़ी नई नई चीज़ें और नए नए जगहों को देखने के लिए आते रहिएगा मेरे चैनल पे। Thank you so much.